हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apni Pathshala चैनल में। ये वाला video C I L system I T जो पोस्ट निकला हुआ है उसके लिए बनाया गया है। अपडेटेड Syllabus है ये। इसके अंदर जो Syllabus था, पुराना वाला जो Syllabus था, जो मेमोरी बेस था, उसके अंदर काफ़ी सारे मॉडिफिकेशंस हैं, तो उनको बताने के लिए ये वीडियो बनाया गया है कि क्या-क्या नए टॉपिक्स जो है वो इंक्लूड किए गए हैं या फिर कौन से टॉपिक्स थे जो आपको नहीं पढ़ने हैं अब। तो एक बार देख लेते हैं Syllabus को। चैनल अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन इनेबल कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Syllabus की अगर हम बात करें तो जो Subjects यहाँ पे अब यूज में लिए गए हैं वो सब्जेक्ट है आपका computer network, database management system, computer organisation and architecture, digital logic design, programming and data structures, algorithms, theory of computation T O C इसको बोला जाता है, compiler design and operating system. ये सारे के सारे Subjects यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं। अगर आप लोगों ने पहले वाला वीडियो देखा है या काफ़ी सारी वेबसाइट्स पे आपने देखा होगा कि जो Syllabus था, मेमोरी बेस्ड जो Syllabus डला हुआ था, उसके अंदर से यहाँ से काफ़ी सारे पार्ट हटा दिए गए हैं। वेब टेक्नोलॉजीज़ की बात करें वो यहाँ पे अब नहीं है। साइबर लॉ ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो वो भी अब यहाँ पे नहीं है। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो वो भी अभी यहाँ पे नहीं है। मतलब ये जो Subjects थे ये यहाँ से हटा दिए गए हैं। Syllabus की अगर हम बात करें तो पूरा का पूरा Syllabus आपका सिमिलर है गेट एग्ज़ाम की तरह। गेट का जो Syllabus होता है आपका, उसके अंदर जो Subjects इंक्लूड किए जाते हैं सिमिलर वही के वही Subjects यहाँ पे लिए गए हैं। तो आप एक बार देख लेते हैं कि यहाँ पे आपको पढ़ना क्या-क्या है या फिर कौन-कौन सी बुक आपको रेफर करनी है, इन सब्जेक्ट के अंदर से कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनके अंदर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये सारा का सारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन से लिया गया है, तो इसमें कंफ्यूज होने वाली बात अब है नहीं। पहले वाले जो भी आपने देखे होंगे, वेबसाइट्स वगैरह पे देखा होगा आपने, तो काफ़ी सारे उनमें टॉपिक्स इंक्लूड किए गए थे। तो ये वाला जो है ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन से लिया गया है। कंप्यूटर नेटवर्क की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लेयरिंग जो है आपकी, इसके अंदर दो मॉडल्स आ जाते हैं आपके, ओ एस आई मॉडल है और उसके अलावा T C P I P model है। तो ये दोनों मॉडल्स आपको देख लेने हैं। लैन टेक्नोलॉजी जो है ये आपको देख लेनी है, इथरनेट है ये भी आपको देख लेना है, flow and error control technologies, switching technology, flow and flow and error control की अगर हम बात करें तो ये ओ एस आई में देख लीजिएगा आप, लेयर्स के अंदर जनरली इसको फॉलो किया जाता है, कौन सी लेयर इस पे वर्क करती है। I P V four, I P V six, इनके हेडर प्रोटोकॉल्स वगैरह, आई पी वी फोर की जो एड्रेसिंग है, क्लासफुल और क्लासलेस एड्रेसिंग दोनों, राउटिंग एंड राउटिंग एल्गोरिथम्स जो है ये आपको देख लेना है, राउटर्स वगैरह की वर्किंग देख लेनी है, डिस्टेंस वेक्टर और लिंक स्टेट राउटिंग इसमें बेसिकली मेंशन किया हुआ है कि डिस्टेंस वेक्टर और लिंक स्टेट तो आपको देख ही लेना है। यहाँ पे देखो अगर हम बात करें तो ओ एस आई जो है ये हमने वीडियो में कवर कर लिया है, आपको प्लेलिस्ट में वीडियो इसका मिल जाएगा। आई पी वी फोर जो है इसका हेडर कवर हो चुका है, राउटिंग एल्गोरिथम जो है ये अभी कंटिन्यू है, डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग इसमें हो चुकी है, लिंक स्टेट बचा हुआ है।
TCP UDP and sockets आपको पढ़ लेना है, कंजेशन कंट्रोल वगैरह आपको देख लेना है। एप्लीकेशन लेयर जो प्रोटोकॉल्स है इसके अंदर basically DNS, SMTP, POP, FTP, HTTP ये तो आपको करने ही करने हैं। बेसिक ऑफ वाईफाई, यहाँ पे डेटा ट्रांसमिशन वगैरह जो है, वाईफाई के मोड्स वगैरह जो हैं वो आपको देख लेने हैं। नेटवर्क सिक्योरिटी पे एक वीडियो अपलोड किया जा चुका है, वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो टॉपिक इसमें बोले गए हैं वो ऑथेंटिकेशन है, basic of public key and private key, cryptography, cryptanalysis वगैरह जो है वो भी आप देख सकते हैं। डिजिटल सिग्नेचर यहाँ पे कई बार इससे क्वेश्चन रिपीट हुए हैं तो ये अच्छे से देख लीजिएगा। सर्टिफिकेट्स वगैरह जो है वो भी आपको देख लेने हैं। डिजिटल सर्टिफिकेट्स जो हैं आपके, फायरवॉल्स जो हैं ये फायरवॉल्स भी आपको देख लेनी है। एक वीडियो जो है नेटवर्क सिक्योरिटी नेटवर्क डिवाइसेस पे बनाया गया था, उसमें आपको मिल जाएंगी फायरवॉल्स के बारे में। अच्छा, बुक की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बुक बेसिकली आप दो बुक यहाँ पे हैं, दोनों बुक्स अच्छी है, दोनों में से कोई सी भी एक आप फॉलो कर सकते हैं। या तो आप रोज़ एंड क्रोज बुक ले लीजिए या फिर एंड्रयू एस टेननबम बुक ले लीजिए। अच्छा, अगर आप लोगों को इनकी लैंग्वेज थोड़ी टफ लगती है तो आप फॉरोजन बुक भी यूज़ में ले सकते हैं, उस बुक के अंदर भी काफ़ी सारा मैटर आपको मिल जाएगा। ये पूरा का पूरा पार्ट जो है वो उसमें कवर हो जाएगा। कोशिश ये कीजिएगा कि आई पी वी फोर जो है एड्रेसिंग क्लासफुल क्लासलेस वो अच्छे से देख लें आप, सबनेटिंग वगैरह वो अच्छे से देख लें आप, I P V four I P V six के हेडर्स को अच्छे से देख लीजिएगा, एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल्स को अच्छे से समझ लीजिएगा, नेटवर्क सिक्योरिटी जो है इसमें एनक्रिप्शन वाला पार्ट अच्छे से देख लीजिएगा, एल्गोरिथम जो है एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन वाली वो भी देख लीजिएगा, आर एस ए वगैरह की वर्किंग जो है वो भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। डेटाबेस की अगर हम बात करें तो डेटाबेस के जो टॉपिक्स है उसमें E R entity relationship diagram, इस पे वीडियो आपको मिल जाएगा, हम लोग पहले अपलोड कर चुके हैं। रिलेशनल मॉडल जो है इस पे आपको पढ़ लेना है, इसमें relational algebra, tuple calculus and SQL. SQL जो है इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि इस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। गेट के लेवल की अगर हम बात करें तो क्वेरीज लिख के आपको दे दी जाती है या फिर एक क्वेरी आपसे पूछ ली जाती है कि ये वाला टास्क कंप्लीट करने के लिए कौन सी क्वेरी लिखी जाएगी या फिर क्या फॉलो करना होगा। Integrity constant, normal form, normalization form ये अच्छे से देख लीजिएगा, इस पे वीडियोज अपलोड किए जा चुके हैं। नॉर्मलाइजेशन पे किया जा चुका है, फर्स्ट एन एफ पे किया जा चुका है, सेकंड एन एफ आपको मिल जाएगा और थर्ड एन एफ आपको मिल जाएगा। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये वीडियोज आपको मिल जाएंगे, अपलोड हम लोग पहले कर चुके हैं। फाइल ऑर्गेनाइजेशन जो है ये ड्रॉबैक वगैरह जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम और फाइल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इंडेक्सिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं बी और बी प्लस ट्री से। ट्रांजेक्शन्स जो है ये एसिड प्रॉपर्टी की कैटेगरी में चला जाता है, वहाँ से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। कंकरेंसी कंट्रोल से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। बुक जो इसके लिए है वो कोर्स नाम से आपको बुक मिल जाएगी, तो ये वाली बुक जो है काफ़ी अच्छी बुक है, आप इस बुक को फॉलो कर सकते हैं, इस बुक से पढ़ सकते हैं। डी बी एम एस के जो है डेटाबेस मैनेजमेंट के हम लोगों ने काफ़ी सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो प्लेलिस्ट के अंदर अगर आप जाके देखेंगे तो वहाँ पे डेटाबेस की एक पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, उसमें काफ़ी सारे वीडियोज़ जो है रिलेवेंट वो आपको मिल जाएंगे।
कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर की बात करें, कंप्यूटर आर्किटेक्चर की, तो यहाँ पे आपको क्या क्या पढ़ लेना है। मशीन इंस्ट्रक्शंस हैं एंड एड्रेसिंग मोड्स हैं, ये आपको देख लेने हैं। एएलयू के जो ऑपरेशंस है वो आपको पढ़ लेने हैं। Data path and control unit ये भी आपको देख लेना है। Instruction pipelining, memory hierarchy, cache, main memory and secondary storage. Cache memory का वीडियो अपलोड किया जा चुका है। पाइपलाइनिंग जो है इस पे न्यूमेरिकल्स वगैरह पूछ लिए जाते हैं, वो भी अपलोड किए जा चुके हैं। Simple pipelining, instruction pipelining next video जो मैं अपलोड कर दी जाएगी। Main memory and secondary storage ये जो है ये भी इंपॉर्टेंट है, ये अच्छे से देख लीजिएगा। आईओ जो है इनपुट आउटपुट, ये इंटरफेस की कैटेगरी में आता है, आईओ इंटरफेस, तो यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। Interrupt and DMA mode, direct memory access वगैरह जो है इन पे भी क्वेश्चंस आपसे जनरली पूछ लिए जाते हैं। इंटरप्ट जो है ये अच्छे से देख लीजिएगा। प्रायोरिटी इंटरप्ट जो है आपका, डेजी चेनिंग जो है ये अच्छे से देख लीजिएगा, इन पे क्वेश्चंस काफ़ी सारे पूछ लिए जाते हैं। बुक की अगर हम बात करें तो बुक इसके लिए आप जनरली जो है वो मॉरिस मानो आपके लिए सफिशियंट है, एम मॉरिस मानो जो बुक है। उसके अलावा आप जॉन पी हेज नाम से एक बुक आती है वो भी पढ़ सकते हैं, या फिर अगर आप हेमेचर, वेनेंसिक एंड जैकी ये वाली बुक अगर आप रेफर करना चाहें तो इससे भी कर सकते हैं। वैसे मॉरिस मानो इसके लिए सफिशियंट है, ज़्यादा पढ़ने की इसमें ज़रूरत नहीं है। डिजिटल लॉजिक डिजाइन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, जैसे बुलियन अलजेब्रा हुआ आपका, कॉम्बिनेशनल एंड सिक्वेंशियल सर्किट हुए, मिनिमाइजेशन टेक्निक हुई आपकी, मैप वगैरह से रिलेटेड, कैम मैप वगैरह जो है आपके, number representation and computer arithmetic जो है, फिक्स एंड फ्लोटिंग पॉइंट, इसके लिए जो बुक आपको रेफर करनी है वो डिजिटल लॉजिक डिजाइन की बुक आती है मिस्टर एम मॉरिस मानो की, वो आप रेफर कर सकते हैं, अच्छी बुक है, सफिशियंट है आपकी। नेक्स्ट है programming data structure. Programming and data structure की हम बात करें तो ऑफिशियल Syllabus के अंदर सी प्लस प्लस या जावा से रिलेटेड कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, फिर भी आप लोग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर्स जो है सी प्लस प्लस के वो एक बार देख लीजिएगा। उसके अलावा आपको सी लैंग्वेज की प्रोग्रामिंग जो है ये अच्छे से कर लेनी है, इसमें पॉइंटर्स वगैरह, फंक्शंस वगैरह का कॉन्सेप्ट, स्ट्रक्चर, यूनियन वगैरह, यूजर डिफाइंड जो आपके डेटा टाइप है वो अच्छे से देख लेने हैं। रिकर्सन देख लेना है इसके अंदर से, array, stack, queue, link list, tree, binary search tree, binary heap and graph, ये पूरा का पूरा डेटा स्ट्रक्चर का पार्ट है। इसके अंदर से स्टैक जो है उसका फर्स्ट वीडियो अपलोड किया जा चुका है, वो आप देख सकते हैं। इसके लिए बुक आपको जो फॉलो करनी है वो आप डेनिस रिची, मिस्टर जो डेनिस रिची है उनकी बुक फॉलो कर सकते हैं, या फिर अगर आप दूसरी बुक को रेफर करना चाहें तो आंसी सी बुक आती है मिस्टर बाला गुरुस्वामी की, तो वो वाली बुक आप रेफर कर सकते हैं। डेटा स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो बुक आपको रेफर करनी है क्लासिकल, क्लासिक डेटा स्ट्रक्चर के नाम से होगी, डेबेसी समानता की, तो ये बुक जो है अच्छी बुक है, ये आप रेफर कर सकते हैं, या फिर आप शॉम आउटलाइन सीरीज की बुक आती है वो भी रेफर कर सकते हैं डेटा स्ट्रक्चर के लिए। लैंग्वेज के लिए आप चाहे तो लेटेस्ट सी भी पढ़ सकते हैं, मिस्टर यशवंत कानेटकर की, बाला गुरुस्वामी भी पढ़ सकते हैं। बस ये कि आप पॉइंटर्स उसमें अच्छे से देख लीजिएगा, मेमोरी मैनेजमेंट वाला पार्ट, उसके अलावा स्ट्रक्चर यूनियन वगैरह जो है वो अच्छे से देख लीजिएगा, फंक्शंस वगैरह अच्छे से देख लीजिएगा।
नेक्स्ट है आपके एल्गोरिथम। एल्गोरिथम्स जो है यहाँ पे बेसिकली जो क्वेश्चंस आते हैं वो है सर्चिंग, सॉर्टिंग एंड हैशिंग से रिलेटेड। उसके अलावा आपको नोटेशंस देख लेने हैं, asymptotic, worst case time and space complexity, time and space complexity जो है ये आपको अच्छे से देख लेनी है। एल्गोरिथम डिजाइन टेक्निक जो है उसमें कौन कौन सी एल्गोरिथम से क्वेश्चन आते हैं वो देख लेते हैं। ग्रीडी एल्गोरिथम से, डायनामिक प्रोग्रामिंग से एंड डिवाइड एंड कॉन्क्योर एल्गोरिथम से। तो यहाँ से क्वेश्चन बेसिकली पूछ लिए जाते हैं। ग्राफ सर्च से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मिनिमम स्पैनिंग ट्री एमएसटी जो होते हैं आपके उनसे रिलेटेड क्वेश्चन, शॉर्टेस्ट पाथ की जो एल्गोरिथम्स हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन। शॉर्टेस्ट पाथ की एल्गोरिथम जो है डिछत्र नाम से एल्गोरिथम है, ये कंप्यूटर नेटवर्किंग के अंदर भी जनरली यूज में ले ली जाती है। बुक की अगर हम बात करें तो बुक यहाँ पे कॉर्मैन नाम से एक बुक मिल जाएगी आपको, पीडीएफ भी आपका इसका मिल जाएगा नेट पे, तो वो वाली बुक भी आप रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका TOC, theory of computation. TOC की अगर हम बात करें तो इसके क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आते हैं, पाँच या सात क्वेश्चंस बेसिकली आपको मिलेंगे। तो ये वाले क्वेश्चन जो है इसके लिए आप बुक के एल पी मिश्रा जो है वो फॉलो कर सकते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं किस तरह के आते हैं, किन किन टॉपिक पे आ सकते हैं। Regular expression and finite automata ये अच्छे से कर लीजिएगा, फाइनाइट ऑटोमेटा पे क्वेश्चन आता ही आता है। Context free grammars and push down automata, इस पर भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। Regular and context free languages, pumping lemma, Turing machine and undecidability, तो इस पे भी क्वेश्चंस बेसिकली पूछ लिया जाता है। ट्यूरिंग मशीन अच्छे से देख लीजिएगा, ट्यूरिंग मशीन और फाइनाइट ऑटोमेटा, इसमें से दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फाइनाइट ऑटोमेटा और ट्यूरिंग मशीन पे क्वेश्चंस बेसिकली पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट आता है आपका कंपाइलर डिजाइन। कंपाइलर डिजाइन में कंपाइलर डिजाइन की अप्रोच, कंपाइलर डिजाइन वर्किंग किस तरीके से करती है, सिंटैक्स, सिमेंटिक एनालिसिस वगैरह जो है वो आपको अच्छे से देख लेना है। Lexical analysis, parsing, syntax, directed translation, ये सारे का सारा पार्ट आपको अच्छे से कवर कर लेना है। रन टाइम एनवायरनमेंट्स पे क्वेश्चन जनरली पूछ लिए जाते हैं। इंटरमीडिएट कोड जनरेशन पे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, बीच में जो कोड जनरेट होते हैं आपके उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस। यहाँ पे जो बुक है वो अहो उलमान जनरली इसको बोला जाता है, मिस्टर अहो एंड मिस्टर उलमान, इनकी बुक आती है। तो ये वाली बुक जो है ये अच्छी बुक है, इसको आप फॉलो कर सकते हो। यहाँ से पूरा का पूरा कंपाइलर डिजाइन जो है वो कवर हो जाएगा। नेक्स्ट अगर देखें तो नेक्स्ट आता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम से जो क्वेश्चंस है वो कम आते हैं। Basically process, process control block, इन पे क्वेश्चंस आते हैं। प्रोसेस का एक वीडियो अपलोड किया जा चुका है। थ्रेड से यहाँ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, कंकरेंसी एंड सिंक्रोनाइजेशन ये थ्रेड्स का और प्रोसेस का होता है, यहाँ से जनरली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। डेडलॉक प्रिवेंशन एंड डेडलॉक जो कमिट होते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिए जाते हैं। सीपीयू शेड्यूलिंग से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। Memory management and virtual memory, virtual memory important है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि वर्चुअल मेमोरी वाला जो पार्ट है इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, क्योंकि वर्चुअल मेमोरी के जो क्वेश्चन है ये कंप्यूटर आर्किटेक्चर में भी पूछ लिए जाते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम में भी पूछ लिए जाते हैं। उसके अलावा मेमोरी मैनेजमेंट वाला जो पार्ट है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मेमोरी मैनेजमेंट में फास्टेस्ट मेमोरी कौन सी है, मेमोरी वर्किंग कैसे होती है, कैश मेमोरी के बारे में आपको पता कर लेना है। कैश मेमोरी का वीडियो आपको मिल जाएगा डाउनलोड्स के अंदर, अपलोड जो हमने किए हैं उसके अंदर वीडियोज़ में।
तो ये सारा पार्ट आप देख लीजिएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर बुक की बात करें तो विली पब्लिकेशन की बुक आती है मिस्टर गैल्विन की, तो ये वाली बुक आप रेफर कर सकते हैं। इस वाले वीडियो के अंदर बेसिकली जो आइडिया था पूरा का पूरा ये Syllabus डिस्कस करने का था, क्योंकि Syllabus चेंज हो चुका है तो आप पुराने Syllabus को लेकर प्रिपरेशन ना करें, क्योंकि काफ़ी सारा जो पार्ट था उसमें से हटा दिया गया है। और ये वाला जो Syllabus है ये पूरा का पूरा गेट बेस्ड Syllabus है, तो आप पेपर का जो एक्सपेक्टेशन लेवल अगर एक्सपेक्ट करना चाहें तो गेट के टाइप के ही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, कॉन्सेप्चुअल अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इस वीडियो के अंदर इतना ही डिस्कशन था। नेक्स्ट जो वीडियो होंगे वो जल्दी अपलोड किए जाएंगे। वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा जो Coal India की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि ये वाला जो Syllabus है ये हो सकता है काफ़ी सारे लोगों ने देख लिया हो लॉगिन करके, काफ़ी सारे लोगों ने नहीं देखा हो, तो एक बार वीडियो को देख लीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में और चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन भी इनेबल कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you.